Hello friend, welcome to SSC campus. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Excretory System के बारे में। इस वीडियो में हमने Excretory System को बहुत अच्छे तरीके से समझाया है। अगर इससे रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो हमारे फेसबुक पेज SSC campus पे जाके कोई भी क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, कोई भी ऑर्गेनिज्म भोजन के रूप में जो कुछ भी खाता है उनमें से कुछ ना कुछ ऐसे Waste Product बची जाते हैं जो हमारे बॉडी के लिए टॉक्सिक का काम करते हैं और इनका हमारे शरीर में इकट्ठा होना हमारे बॉडी पे बुरा प्रभाव डाल सकता है। इसलिए ये जरूरी हो जाता है कि ये जो टॉक्सिक है वो हमारे शरीर से बाहर निकले और इस Waste Product को बाहर निकलने का जो Process होता है उसे ही Excretion कहते हैं। और ये जो Waste Product होता है उसको हम क्या बोलते हैं, Excretory Material. दोस्तों, ऐसे बहुत सारे Waste Product Material होते हैं जो मेटाबॉलिज्म के बाद बॉडी से बाहर निकलते हैं, जैसे कि कार्बोहाइड्रेट तथा फैट। तो दोस्तों, कार्बोहाइड्रेट तथा फैट के डाइजेशन से कार्बन डाइऑक्साइड तथा वेपर का निर्माण होता है, जो हमारे बॉडी के लिए Waste Product के रूप में है, जैसे कि हमने रेस्पिरेटरी सिस्टम वाले वीडियो में बात किया था। लेकिन अब क्वेश्चन ये उठता है कि प्रोटीन के डाइजेशन से क्या बनता है। तो देखिए, प्रोटीन के जब भी डाइजेशन होता है तो ये एमिनो एसिड बनाता है और जब बॉडी प्रोटीन को एमिनो एसिड के रूप में यूज करता है तो हमारे बॉडी में तीन प्रकार के नाइट्रोजीनियस वेस्टेज का निर्माण होता है। वो कौन-कौन से हैं, जरा उसको हम समझते हैं। तो देखिए, फर्स्ट है अमोनिया, सेकंड है यूरिक एसिड और थर्ड है यूरिया। दोस्तों, यहाँ पर अमोनिया सबसे टॉक्सिक प्रोडक्ट है, क्योंकि अमोनिया तथा यूरिक एसिड बहुत टॉक्सिक होता है, इसलिए जो हमारा बॉडी है इसको डायरेक्ट सिक्रेट नहीं कर सकता, मतलब डायरेक्ट हमारे शरीर से बाहर नहीं निकल सकता है। इसको हमारे बॉडी से बाहर निकालने के लिए यूरिया में कन्वर्ट करने की जरूरत पड़ती है, जो लीवर के द्वारा होता है। मतलब लीवर के द्वारा ही अमोनिया तथा यूरिक एसिड यूरिया में कन्वर्ट हो जाता है। दोस्तों, सोडियम क्लोराइड जैसे Waste Product को स्किन द्वारा बॉडी से बाहर निकाला जाता है। दोस्तों, ये जितने भी Toxic Waste Product हैं उनको किसी न किसी organ द्वारा बॉडी से बाहर निकाला जाता है, जिन्हें Excretory Organ कहते हैं। सबसे पहले हम ह्यूमन के Excretory System के बारे में बात कर लेते हैं, इसके बाद अदर ऑर्गेनिज्म के Excretion के बारे में समझेंगे। देखिए, ह्यूमन बॉडी के पास बहुत सारे स्पेशलाइज्ड organ होते हैं जो हमारे बॉडी में बन रहे Waste Product को रिमूव करने का काम करते हैं। तो ये organ कौन-कौन से हैं, तो इसको हम डीपली समझने की कोशिश करते हैं। तो ये organ kidney, lungs, liver, skin तथा इंटेस्टाइन है। तो चलिए एक एक करके इनको हम समझते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम फर्स्ट बात करते हैं Kidney के बारे में। तो देखिए, ह्यूमंस या जितने दूसरे स्तनधारी होते हैं उन सब में Kidney पाया जाता है, जो Blood circulation से निकलने वाले जो Waste Material होता है उनको हटाने और ब्लड में present इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स को बनाए रखने में क्या करता है, हेल्प करता है। दोस्तों, जो हमारा Kidney होता है ना, वो सेम के बीज के आकार का होता है। एक वयस्क मनुष्य में प्रत्येक Kidney 4 से 5 इंच लंबा, 2 इंच चौड़ा और करीब करीब 1.5 इंच मोटा, मतलब 1.5 इंच मोटा होता है।
और इसका जो वेट है वो करीब करीब 140 ग्राम का होता है। दोस्तों अगर Kidney को लेंथ वाइज काट दिया जाए तो यह दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है। बाहरी पार्ट थोड़ा सा पतला होता है जिसे हम कार्टेक्स कहते हैं, जबकि जो भीतरी पार्ट होता है वो मोटा होता है जिसका दो तिहाई भाग मेडुला कहलाता है। मेडुला जो है वो कोन शेप जैसा दिखता है जिसे पिरामिड कहते हैं। प्रत्येक Kidney के अंदर माइक्रोट्यूब्यूल्स होती हैं जिन्हें वृक्क या फिर नेफ्रॉन कहते हैं, जो ब्लड के फिल्ट्रेशन का काम करते हैं। मतलब जो ब्लड का फिल्ट्रेशन होता है वो कहाँ पर होता है? नेफ्रॉन में होता है। नेफ्रॉन Kidney की फंक्शनल यूनिट होती है। दोस्तों नेफ्रॉन को एक्सक्रीटरी यूनिट मतलब उत्सर्जन इकाई भी कहा जाता है। तो चलिए दोस्तों अब हम बात करते हैं Kidney के इंटरनल स्ट्रक्चर और फंक्शन के बारे में। तो देखिए, हमारा हार्ट ब्लड को ऑर्टा से रेनल आर्टरी होते हुए Kidney के अंदर भेजता है। दोस्तों प्रत्येक Kidney में रेनल आर्टरी इंटर करने के बाद बहुत सारे पतले ब्रांचेज में डिवाइड हो जाती है जिसे हम आर्टियोल्स कहते हैं। ये जो आर्टियोल्स होता है वे सभी नेफ्रॉन के बोमेन कैप्सूल में इंटर कर जाती है जिसे अफरेंट आर्टियोल कहते हैं। दोस्तों अफरेंट आर्टियोल बार बार डिवाइड होकर एक महीन कैपिलरी का एक बंच बना लेता है जिसे ग्लोमेरुलस कहते हैं। जो ब्लड ग्लोमेरुलस के बीच में बहते हैं वे बहुत प्रेशर में होते हैं। इसी वजह से बोमेन कैप्सूल में प्रेजेंट ग्लोमेरुलस द्वारा ब्लड प्लाज्मा से वाटर, ग्लूकोज, मिनरल्स तो छन जाते हैं। केवल ब्लड सेल जिसमें आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स तथा प्लाज्मा प्रोटीन होता है वे नहीं छन पाते और ब्लड में ही रह जाते हैं। दोस्तों बोमेन कैप्सूल में छनने के बाद जो ब्लड होता है वो नेफ्रॉन के बाहर मौजूद कैपिलरी मेश से होकर फ्लो होता है। नेफ्रॉन की अलग अलग वेसल से गुजरते समय दोस्तों उसमें उपस्थित अनेक इंपॉर्टेंट जो एलिमेंट्स होते हैं उनको नलिकाओं के चारों ओर मौजूद ब्लड कैपिलरीज द्वारा दोबारा अब्जॉर्ब कर लिया जाता है और Blood circulation में वापस लौटा दिया जाता है। इस Process को हम क्या बोलते हैं? इस Process को हम बोलते हैं रीऑब्जर्वेशन। ओके, तो देखिए ग्लूकोज और जितने भी केमिकल्स होते हैं जैसे कि potassium, sodium, hydrogen, magnesium, calcium, वो ब्लड में पुनः ऑब्जर्व हो जाता है। अब जो नेफ्रॉन में केवल Waste Material जो होता है वही बच जाता है। इस Waste Material को हम क्या बोलते हैं? यूरिन कहते हैं, मतलब मूत्र कहा जाता है। और इसमें यूरिया, पानी और इनऑर्गेनिक साल्ट होता है। दोस्तों प्योर ब्लड उन नसों में चला जाता है जो ब्लड को Kidney से वापस हार्ट में ले जाते हैं। रेनल पेल्विस से एक लंबी तथा नैरो डक्ट निकलती है जिसे यूरेटर कहते हैं, जो यूरिनरी ब्लैडर में खुलती है। दोस्तों यूरिन का जो पीला रंग है वो हीमोग्लोबिन के डिकम्पोजिशन से बने यूरोक्रोम नामक पिगमेंट के कारण होता है। यूरिन के गंध का कारण इसमें उपस्थित कार्बनिक पदार्थ होता है। यूरिन का जो पीएच मान है वो 5 से लेके 8 के बीच में होता है। एक सामान्य व्यक्ति के यूरिन में water 96%, urea 2%, protein, fat, sugar 1.3%, uric acid 0.5%, बाकी के बहुत कम मात्रा में और एलिमेंट्स पाए जाते हैं।
तो चलिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि Kidney की हमारे शरीर में क्यों जरूरत पड़ती है, मतलब Kidney का मेन वर्क क्या है हमारे Body में। तो देखिए, Kidney का जो मेन काम है मेटाबॉलिक एक्टिविटी के द्वारा जो भी टॉक्सिक हमारे शरीर में बन जाते हैं उनको यूरिन मतलब मूत्र के रास्ते शरीर से बाहर निकालना है। दोस्तों, यह ब्लड में प्रेजेंट हाइड्रोजन आयन के कॉन्सेंट्रेशन को कंट्रोल करने का भी काम करता है। यह ब्लड के ऑस्मोटिक प्रेशर तथा उसकी क्वांटिटी को कंट्रोल करने का काम करता है। Kidney ब्लड तथा टिश्यू मैटर में वाटर एवं साल्ट की जो मात्रा होती है, मतलब क्वांटिटी होती है, उसको मेंटेन करके ब्लड प्रेशर को बनाए रखने का काम करता है, मतलब ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने का काम करता है। यह बाहरी पदार्थ हो जैसे कि मेडिसिन, पॉइजन इत्यादि, जिसका शरीर में कोई काम नहीं होता है, उनको भी हमारे शरीर से बाहर निकालने का काम करता है। तो चलिए दोस्तों, अब नेक्स्ट Excretory Organ लंग्स के बारे में बात कर लेते हैं। ह्यूमंस में वैसे तो लंग्स रिस्पिरेटरी सिस्टम से रिलेटेड ऑर्गन होता है, लेकिन यह रिस्पिरेशन के साथ साथ Excretion का भी काम करता है। लंग्स द्वारा दो प्रकार के गैसीय पदार्थों का उत्सर्जन होता है। फर्स्ट है कार्बन डाइऑक्साइड और दूसरा है वेपर। कुछ पदार्थ ऐसे होते हैं जैसे कि लहसुन, प्याज और कुछ मसाले जिसमें वेपर सब्सटेंस पाए जाते हैं, उनका भी जो Excretion होता है वो हमारे फेफड़े मतलब हमारे लंग्स के द्वारा होता है। दोस्तों, थर्ड स्किन ऑर्गन के बारे में बात करते हैं। तो देखिए, तो हमारे स्किन में मेनली दो ग्लैंड प्रेजेंट होता है, एक ऑयली ग्लैंड और दूसरा स्वेट ग्लैंड। दोनों ग्लैंड सीबम एवं पसीने को सिक्रीट करती है। सीबम एवं पसीने के साथ साथ जितने भी एक्सक्रेटरी सब्सटेंस हमारे शरीर में मतलब हमारे स्किन में होते हैं, वो सारे के सारे हमारे शरीर से बाहर निकल आते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं लीवर, मतलब फोर्थ हम लीवर की बात करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर लीवर सेल एमिनो एसिड तथा ब्लड की अमोनिया को यूरिया में कन्वर्ट करने का काम करते हैं। इसके अलावा भी लीवर के और सारे काम होते हैं। इसके अलावा लीवर तथा स्प्लीन सेल टूटी फूटी ब्लड सेल को सेपरेट कर उन्हें ब्लड स्ट्रीम से अलग कर देती है। दोस्तों, लीवर सेल्स हीमोग्लोबिन का भी सेपरेशन करके उन्हें ब्लड स्ट्रीम से अलग कर देते हैं। नेक्स्ट एंड फिफ्थ हम बात करते हैं इंटेस्टाइन के बारे में, मतलब हमारे आंत के बारे में। देखिए, इंटेस्टाइन वॉल में ब्लड सेल का एक नेटवर्क होता है। इस सेल के ब्लड में जितने भी बेकार पदार्थ होते हैं उसकी जो कुछ मात्रा होती है वो इंटेस्टिनल सेल डिफ्यूज एक्शन द्वारा ऑब्जर्व करके इंटेस्टिनल कैविटी तक पहुंचा देती है। यहाँ से वे मल के साथ बाहर निकल जाते हैं। दोस्तों, इस प्रकार इंटेस्टाइन जो अनपचे मतलब अनडाइजेस्टेड फूड होते हैं उनको शरीर से बाहर निकालने का काम करता है।
आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके बगल में एक छोटा सा बेल आइकन है उस पर भी क्लिक कर लीजिए ताकि टाइम टू टाइम जो भी वीडियो हम अपलोड करेंगे आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों, आप मुझे फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को व्हाट्सएप तथा फेसबुक पर शेयर अवश्य करें। कृपया हमें कमेंट कर बताएं कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। आपके सुझाव का हमेशा स्वागत रहेगा।